नमस्ते दोस्तों, आज हम सीखेंगे कि होटल और मोटल में क्या फर्क होता है अक्सर हम इन्हें एक जैसा समझ लेते हैं, लेकिन असल में ये दोनों अलग-अलग होते हैं तो चलिए जानते हैं कैसे, सबसे पहले बात करते हैं लोकेशन की होटल तो आपको शहरों में, टूरिस्ट जगहों पर या बिजनेस वाले इलाकों में मिल जाएंगे वहीं मोटल हाइवे के पास या मेन रोड्स पर बने होते हैं ताकि ठके हुए मुसाफिर आराम से रुख कर फिर अपना सफर शुरू कर सके होटल देखने में बहुत अच्छे लगते हैं, उनमें आराम और लगजरी का खयाल रखा जाता है मोटल का आइडिया तो पुराने सराय से आया है, जहां रात बिदाने की सुविधा मिलती थी अब बात करते हैं सुविधाओं की होटल में आपको रेस्टोरेंट, स्विमिंग पूल, स्पा, जिम, बिजनेस सेंटर और रूम सर्विस जैसी धेरों सुविधाएं मिलती है मोटल में सिर्फ बेसिक चीजें होती हैं, जैसे सिंपल रूम, फ्री पार्किंग और कभी-कभी नाश्ता भी स्टे डूरेशन भी अलग होता है, होटल में हम लंबे समय तक रुखते हैं, फिर चाहे वो छुटियां हों या बिजनेस ट्रिप मोटल तो ट्रैवलर्स के लिए होते हैं, जहां वो एक-दो रात के लिए ठहरते हैं और सबसे जरूरी बात, बजट होटल के कमरे काफी महंगे होते हैं, क्योंकि वहां आपको बहुत सारी लगजरी सुविधाएं मिलती है मोटल के कमरे सस्ते होते हैं, यानि अगर आपका बजट कम है, तो ये एक अच्छा आप्शन है तो दोस्तों अब तो आप समझ ही गए होंगे कि होटल और मोटल में क्या अंतर है अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में अपनी राय भी दें शुक्रिया